हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों लास्ट वीडियो तो आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा, अगर नहीं देखा तो जल्द से जल्द देख लीजिए, क्योंकि उस वीडियो में मैंने एक बात आप लोगों को बोली थी। अगर हम लोग लास्ट वीडियो की थीम की बात करें तो कुछ nifty 50 वाले स्टॉक मैंने आप लोगों को बताए जो कि फ्यूचर में अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे सकते हैं और उसके पीछे का कुछ लॉजिक प्रेजेंट किया है। उसी वीडियो में मैंने आप लोगों को ये भी बताया कि ऐसे स्टॉक्स जो कि nifty 50 में अभी नहीं है, बट अगर उनको जगह मिल जाती है तो उसमें रैली आना बिल्कुल तय है। आप लोग कोई भी nifty 50 के जो रीबैलेंसिंग हम लोग जो बोलते हैं ना, nifty 50, ये जो 50 SHARES, ये कोई परमानेंट नहीं है, इसमें शफलिंग होती रहती है, किसी को तो एग्जिट किया जाएगा, किसी को एंट्री आ जाएगी, राइट। तो अगर आप लोग यहाँ पे पिक कर पाओगे कि कौन सा शेयर यहाँ पे nifty 50 में जा सकता है जो कि अभी nifty 50 का पार्ट नहीं है, तो आप उस शेयर को पहचान सको तो डेफिनेटली आप उस शेयर में गजब का पैसा कमा सकते हो। सो दोस्तों इसी SHARES की हम लोग यहाँ पे बात करने वाले, पॉसिबिलिटी की बात करेंगे, गारंटी कुछ भी नहीं है। मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगा कि ये चीज़ें मैंने इससे पहले भी वीडियोस में बताई थी, जहाँ पे मैंने आप लोगों को कहा था कि ये शेयर nifty 50 का पार्ट बनेगा, बट बना ही नहीं। तो जैसे मैं आप लोगों को कहता हूँ, मैं भी गलत जाता हूँ, इसमें कोई शर्म की बात नहीं। मैं स्टॉक का नाम भी बताऊंगा कि कौन सा शेयर हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि nifty 50 में आएगा आएगा आएगा, बट आया ही नहीं। तो इसलिए कहना चाहूँगा कि किसी के ऊपर भरोसा नहीं रखना, आपको कौन सा शेयर सही लगता है कि नेक्स्ट nifty 50 में यहाँ पे जब रीबैलेंसिंग होगी, फेब मार्च में हो जाएगा, तभी उस शेयर को यहाँ पे nifty 50 में जगह मिल सकती है। अगर वो एक शेयर अगर आप लोग जान सको तो डेफिनेटली आप लोगों को भी यहाँ पे अच्छी लॉटरी लग सकती है, आपकी भी किस्मत बदल सकती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि वो स्टॉक हमारे पोर्टफोलियो में भी रहते हैं और यहाँ पे हमारी किस्मत बदल जाती है, कभी-कभी हमारे पोर्टफोलियो में नहीं रहता है, तो हम लोग वो जानने की कोशिश करेंगे। सो आज तक देखा जाए तो जो मैं हमेशा आप लोगों को अच्छे अच्छे स्टॉक बताता हूँ वो डेफिनेटली उनमें इतनी काबिलियत रहती है जो कि out of the Nifty 50 criteria में बता रहा हूँ। तो ऐसे स्टॉक मैंने कुछ आप लोगों को बताया, तो वो वैसे ही स्टॉक है जो कि काबिलियत रखती है nifty 50 में जाने की। सो दोस्तों आप सभी लोगों को मैं बताना चाहूँगा, nifty 50 में अगर आपको एंट्री करना है ना तो कुल मिला के 6 से 7 ऐसे अलग-अलग क्राइटेरिया, आपका स्टॉक लार्ज कैप होना चाहिए, जो एग्जिट वाला जो स्टॉक है ना उसके मार्केट कैपिटलाइजेशन के हिसाब से एंट्री वाला का मार्केट कैपिटलाइजेशन, वो अलग-अलग मेथड है, मैं ज़रूर उसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा, नॉलेज पर्पज़ के लिए बहुत ही सॉलिड वीडियो बनेगा वो भी। उसी के साथ साथ आपका स्टॉक एफ एन ओ में होना चाहिए, ये कुछ क्राइटेरियाज है। सो इसको पकड़ के अगर हम लोग यहाँ पे कुछ स्टॉक की लिस्ट में आपके सामने यहाँ पे रख दूँ तो वो कैसे, तो वो भी मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ। तो बहुत ही मज़ेदार वीडियो होने वाला है, कुछ तो नया आप लोगों को सीखने को मिल सकता है। तो चलिए दोस्तों फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा किसी ने फर्स्ट टाइम विजिट किया तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करके जरूर रख लेना। सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग प्लेन गूगल के ऊपर है, राइट। तो यहाँ पे मैं टाइप करना चाहूँगा, क्या टाइप करना चाहूँगा, nse India.
सो जैसे मैंने nse India देखिए nse India by default सामने आ गया, मैंने जस्ट एंटर कर लिया। तो अभी आपके सामने यहाँ पे आ चुका है W W dot N S C India dot com first website ही, इसके ऊपर हम लोग क्लिक कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया, मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि कौन से स्टॉक यहाँ पे शायद से nifty 50 में जा सकते हैं। तो ये देख लीजिए, यहाँ पे दिवाली से रिलेटेड बातें सामने आ रही है। ऊपर यहाँ पे अगर आप लोग क्लिक करोगे, एग्जैक्टली वो फ्रेम में नहीं आ रहा है। ऊपर आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ओल्ड वेबसाइट के लिए क्लिक here करके लिखा हुआ है, तो वहाँ पे अगर आप लोग क्लिक करोगे सो आपको पुरानी वेबसाइट आपके सामने आ जाएगी। मतलब अभी ये देख लेना, मैंने क्लिक किया है, थोड़ा सा टाइम लगेगा, ये देख लेना पुरानी वेबसाइट आ गई। तो यहाँ पे जूम कर देता हूँ और आप देख सकते हो यहाँ पे लाइव मार्केट लिखा है यहाँ पे पहले ही। सो उसके ऊपर मैं क्लिक कर लेता हूँ। जैसे यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया, इक्विटी स्टॉक लिखा हुआ है, सो इसके ऊपर मैंने क्लिक कर लिया। जैसे मैंने क्लिक कर लिया, ये सारे nifty 50 वाले स्टॉक है। अभी किसी को तो यहाँ पे एग्जिट मिलेगी, राइट, एंड किसी को तो यहाँ पे एंट्री मिलेगी। अभी कितने शेयर को मिलेगी एंट्री एग्जिट वो नहीं पता है, बट मिनिमम हम लोग एक शेयर को तो एंट्री एग्जिट में ज़रूर पकड़ते हैं। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो, थोड़ा सा मैंने जूम किया, क्या लिखा है, व्यू nifty 50। सो यहाँ पे हम लोग इसको स्क्रॉल डाउन करेंगे एंड यहाँ पे क्या लिखा होगा मैं बताना चाहूँगा, nifty नेक्स्ट 50 करके क्या लिखा है, nifty नेक्स्ट 50, उसको सिलेक्ट करना है। सो यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया, वापस स्क्रीन के ऊपर वो एग्जैक्टली नहीं आ रहा है, मैं डायरेक्टली सिलेक्ट कर लेता हूँ। ये देखिए आ गया nifty नेक्स्ट 50, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और ओके कर दिया। जैसे मैंने ओके कर दिया दोस्तों, नाम से ही पता चल जाता है कि यहाँ पे भी 50 स्टॉक की ही लिस्ट रहेगी और nifty के बाद के 50 स्टॉक है ये। सो nifty नेक्स्ट 50 आप लोग ये देख लेना, मैंने जूम आउट कर लिया, ये देखिए 50 शेयर्स है। सो पॉसिबिलिटी होती है दोस्तों कि इसी 50 में से किसी एक स्टॉक को nifty 50 में जगह मिलेगी। अगर मैं बात करूँ, यह है nifty 50 और यह है nifty नेक्स्ट 50। सो इसमें से ही एक स्टॉक को निकाला जाएगा और इसमें से एक स्टॉक को इसमें एंट्री डलवाई जाएगी। सो nifty नेक्स्ट 50 में से ही हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे कि कोई तो स्टॉक यहाँ पे nifty 50 में जा सकता है। वैसे मैंने आप लोगों को बताया nifty नेक्स्ट 50 जो रहता है ना, इसमें भी रीबैलेंसिंग होती रहती है। कुछ स्टॉक ऐसे हैं जिसको nifty नेक्स्ट 50 में भी अभी अभी जगह मिली है। सो ये सारी चीज़ें बदलती रहती है, तो ये मत समझ लेना कि ये गारंटी वाली ऐसी चीज़ है, कभी भी इसमें से भी कोई स्टॉक बाहर जा सकते हैं और इसमें भी अलग-अलग स्टॉक आते जाते रहते हैं। बट सबसे क्लोजेस्ट अगर कोई स्टॉक यहाँ पे रहेंगे तो हम लोग ज़रूर यहाँ पे कह सकते हैं nifty नेक्स्ट 50 वाले ही स्टॉक्स यहाँ पे होते हैं। तो चलिए दोस्तों, एक एक स्टॉक को हम लोग यहाँ पे देखेंगे एंड कौन सा स्टॉक की पॉसिबिलिटी यहाँ पे बनती है मेरे हिसाब से। मैं हमेशा बताता हूँ कि मैं सिर्फ अपने हिसाब से बता रहा हूँ, आपने भी अपने हिसाब से यहाँ पे स्टडी करना चाहिए, तो आप लोग भी यहाँ पे कह सकते हो। सो दोस्तों यहाँ देख लेना, मैंने जूम कर लिया है, यहाँ पे हर एक स्टॉक का नाम, अब 50 स्टॉक की लिस्ट है। सो आप देख सकते हैं nifty नेक्स्ट 50 लिखा हुआ है। अभी सबसे पहले यहाँ पे कॉनकॉर का नाम लिखा हुआ है। मुझे नहीं लगता ये nifty 50 का पार्ट बन सकता है, बहुत ही रेयर चांसेस है, क्योंकि जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि nifty के जो एनालिसिस्ट होते हैं वो हमेशा देखते हैं कि कौन सा स्टॉक मजबूत है, आगे फ्यूचर में दौड़ेगा। कॉनकॉर की बात करें तो कंपनी खराब नहीं है, बट डाइवेस्टमेंट से रिलेटेड अनबन होती रहती है, तो इसीलिए शायद से हम लोग को बहुत ही रेयरली इस कंपनी को एंटर होते हुए देखने को मिल सकता है। एंड वैसे भी कोई भी गवर्नमेंट कंपनी, पीएसयू कंपनी अभी nifty 50 में बहुत ही कम हम लोग को एंटर होते हुए देखने को मिलती है। उसके बाद अगर आप लोग देखोगे हिंद पेट्रो, तो इसके भी चांसेस मुझे रेयरली कम नज़र आते हैं। Then S B I card, yes दोस्तों एस बी आई कार्ड अगर देखा जाए ना, पॉसिबिलिटी है ये कंपनी को जगह मिल सकती है nifty 50 में। गारंटी की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, nifty नेक्स्ट 50 की अगर हम लोग बात करें ना तो S B I card Nifty next 50 में था नहीं, इसको अभी अभी एंट्री मिली है। सो, ये जिस तरीके से ग्रो हो रहा है एस बी आई कार्ड, इसको 5 इंडेक्स में जगह मिली थी। सो nifty 50 में भी शायद से एस बी आई कार्ड को एंट्री मिल सकती है। अगर एंट्री मिल गई तो आप लोग समझ सकते हैं ये स्टॉक हज़ार जाने के लिए ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा। ये पॉसिबिलिटी वाली बात है, इसलिए मैंने कहा कि एक SHARE HOLDER कोई तो रहेगा जिसको यहाँ पे लॉटरी लग सकती है। शायद से आप लोगों को बैकग्राउंड में थोड़े से फटाके का आवाज़ आता होगा, बट उसको इग्नोर कर देना, आप लोगों का फोकस फिलहाल यहाँ पे होना चाहिए। सो दोस्तों नेक्स्ट अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, बहुत सारे लोग ये भी सोचेंगे सर इंडेक्स में जगह मिलना कोई बड़ी बात होती है। ऑब्वियसली बड़ी बात होती है। आप लोगों ने देखा होगा एमएससीआई इंडेक्स में कौन कौन से स्टॉक को एंट्री मिली, कोटक महिंद्रा बैंक को एंट्री मिली तो स्टॉक कहाँ से कहाँ भाग गया, राइट। तो ऑब्वियसली इंडेक्स में एंट्री मिलना मतलब पूरे जो म्यूचुअल फंड रहते हैं, बड़े-बड़े इन्वेस्टर रहते हैं, उनकी नज़र डायरेक्टली उन कंपनीज के ऊपर जाती है। सो ऑब्वियसली मतलब बोलते हैं ना, बड़ी बात नहीं, बहुत बड़ी बात है, मैं सी-, सीधा ऐसा बोल सकता हूँ। चलो फटाफट कवर कर लेते हैं। उसके बाद H D F C A M C, H D F C A M C future में कभी तो आ सकता है nifty 50 में, उसमें इतनी पोटेंशियल है, बट अभी फिलहाल मुझे नहीं लगता है क्योंकि ये कंपनी अभी भी बहुत ज़्यादा स्ट्रगल कर रही है। डेफिनेटली फ्यूचर में आ सकता है, इसलिए हम लोग होप कर सकते हैं। अदा-, अदानी ट्रांसमिशन में ज़्यादा मुझे दम नहीं लगता है। अदानी ग्रीन देखा जाए तो ज़रूर आ सकता है, देखा जाए तो मतलब रिस्की स्टॉक है ये, बहुत ही बहुत ही मतलब पीई रेशो देखोगे तो इसका तो कहाँ से कहाँ चला गया पीई रेशो, एंड और भी बहुत सारी चीज़ें अगर आप देखोगे तो स्टॉक इतने तेज़ी से भाग रहा है, तो थोड़ा सा nifty के जो एनालिस्ट है इसको ऐड करने से पहले 10 बार ज़रूर सोचेंगे, क्योंकि नीचे आने के लिए भी वक्त कभी लग सकता है। सो अदानी ग्रीन भी ठीक है, हम लोग बोल सकते हैं। अबॉट इंडिया स्टॉक खराब नहीं है, महंगा है, बट ज़रूर ये भी nifty 50 में एंटर करने के लायक ज़रूर है। ऐसी कोई बात नहीं कि महंगा है मतलब जगह नहीं मिलेगी। श्री सीमेंट देख लेना, बीस हज़ार का स्टॉक था लगभग, बीस अठारह हज़ार का, तो उसको भी एंट्री मिली थी। देन एनएमडीसी मुझे ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ नहीं लगती। PGHS also a good stock, but इतना फास्ट रिटर्न मुझे नहीं लगता जो कि nifty 50 में उसको जगह मिल सकती है, तो इसको भी शायद से इग्नोर हम लोग कर सकते हैं। मैं इग्नोर कर रहा हूँ इसका अर्थ बिल्कुल नहीं कि कंपनी खराब हो गई ना, बिल्कुल नहीं। तेज रिटर्न देने वाले कौन से पॉसिबिलिटी क्रिएट करने वाले स्टॉक है उनकी बात हम लोग कर रहे हैं। दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक इज पिडिलाइट। पिडिलाइट के बहुत ज़्यादा चांसेस है एंड यही स्टॉक था जो कि लास्ट टाइम में चिल्ला चिल्ला के बोल रहा था कि पिडिलाइट आएगा आएगा और आया ही नहीं, और बाजी मार गया एसबीआई का, अ, SBI life insurance and HDFC life insurance. So दोस्तों ऐसी चीज़ें बदलती रहती है Stock Market में। पिडिलाइट मतलब सब कुछ बढ़िया था, सब कुछ बढ़िया था, बट फाइनली डिसीजन हो गया S B I and H D F C life. So ऐसी चीज़ें होती है, क्या वो दो स्टॉक खराब है? बिल्कुल भी नहीं, बट nifty के एनालिसिस को लगा कि अभी इनका वेटेज बहुत ही इंपॉर्टेंट है, देखा जाए तो उसको जगह मिल गई। सो दोस्तों ये सबसे खास बात होती है जो कि मैं आप लोगों को बोला ना कि ऐसे कोई फिक्स फॉर्मूला है ही नहीं मार्केट में। सो पिडिलाइट लास्ट टाइम भी था, शायद से इस वक्त इसको जगह मिल जाए। कंपनी है बहुत ही बढ़िया, मोनोपोली वाली है। कैडिला हेल्थ केयर बहुत ही रेयर चांसेस लगते हैं, इसको आप इग्नोर कर सकते हैं। एल्केम लेबोरेटरीज भी बहुत अच्छा स्टॉक है, इसको भी शायद से यहाँ पे मिल सकता है जगह, बट इसके भी अच्छे अच्छे स्टॉक हम लोग को देखने को मिलते हैं। बोश की बात करें तो नहीं, इतने चांसेस ज़्यादा नहीं लगते। अगर देखा जाए तो हम लोगों को एम एस सी आई इंडेक्स से भी इस कंपनी को निकालते हुए देखने को मिला है। Then L and T Infotech strong possibility है, ये बहुत गजब का स्टॉक है दोस्तों। इससे पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, चार ऑलरेडी I T कंपनियां हैं, इन्फोसिस है, टी सी एस है, विप्रो है, एचसीएल टेक, शायद से ये भी पांचवी कंपनी बन सकती है आईटी वाली, जो कि nifty 50 में आने के लिए पूरी काबिलियत रखती है। सो ये एक इंपॉर्टेंट बात ज़रूर है दोस्तों। और एक मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट बात बताने वाला हूँ, वीडियो आखिर तक देख लेना, वरना थोड़ा सा आप लोग गलत डायरेक्शन में जा सकते हो। थोड़ा हम लोग आगे जाते हैं। बजाज होल्डिंग स्लो चलता है, चांसेस कम है एंटर करने के लिए, स्टॉक खराब नहीं है। लुपिन की बात करता हूँ, उसको ऑलरेडी निकाला गया है nifty 50 से, वापस चांसेस कमी है। ओ एफ एस एस की बात करें तो वहाँ पे भी चांसेस थोड़े रेयर लगते हैं। अंबुजा सीमेंट भी इतना अट्रैक्टिव नहीं लगता है, इस सीमेंट से और भी अच्छे अच्छे स्टॉक है। मैरिको की बात करें तो कंपनी खराब नहीं है, बट स्टिल स्लो चलता है तो एडिशन मिलना थोड़ा सा डिफिकल्ट लगता है। गोदरेज कंज्यूमर की भी बात करें तो इतना अट्रैक्टिव नहीं लगता है। बाकी एफ एम सी जी क्या गजब का परफॉर्मेंस कर रहे हैं। बर्जर पेंट शायद से हो सकता है, पेंट का तो सिर्फ एक ही स्टॉक है, एशियन पेंट, देखा जाए वो केमिकल सेक्टर वाला ही है, बट स्टिल बर्जर पेंट की पॉसिबिलिटी बनती है, तो इसके ऊपर भी आप नज़र रख सकते हो। Tata consumer product also a good stock, इसके ऊपर भी आप नज़र रख सकते हो। एफ एम सी जी के ऑलरेडी बहुत सारे स्टॉक है, नेस्ले है, उसके बाद एच यू एल है, राइट, देन वो कौन सा स्टॉक, ब्रिटानिया है, बहुत सारे ऑलरेडी है, तो इसके ऊपर आप नज़र रख सकते हो। बायोकॉन की भी पॉसिबिलिटी शायद से हो सकती है, ये भी कोई ख़राब स्टॉक नहीं है। देन अगर हम लोग बात करें इंफ्राटेल ऑलरेडी था, उसको निकाल दिया गया। पी एन बी बिल्कुल भी नहीं, मतलब यहाँ पे तो मतलब बहुत ही बड़ी दिक्कतें हो सकती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें डाबर की, तो डाबर भी पॉसिबिलिटी शायद से यहाँ पे हो सकती है, हम लोग ऐसा बोल सकते हो। उसी के साथ साथ अगर हम लोग बात करें general insurance corporation of India, इसके भी चांसेस रेयर लगते हैं। यूबीएल भी इतना स्ट्रॉन्ग नहीं लगता है। कोलपाल good stock, but Nifty 50 में शायद से रेयर चांसेस मिलेंगे, क्योंकि पहले ये ज़बरदस्त सॉलिड भागता था, अभी शायद से थोड़ा धीमा चल रहा है। ICICI Prudential life insurance also good stock, but, uh, हो सकता है शायद से पार्ट बन सकता है। अगर मैं बात करूँ तो ऑलरेडी अगर हम लोग प्रूडेंशियल लाइफ की अगर हम लोग बात करें, इसके ऑलरेडी कॉम्पिटिटर अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं, शायद से इसके चांसेस रेयर दिखने को मिल रहे हैं। हिंदुस्तान जिंक भी इतना अच्छा नहीं लग रहा है। बैंक ऑफ बड़ौदा तो भूल ही जाइए। पेट्रोनेट की बात करें तो इतना भी ज़बरदस्त फिलहाल तो नहीं लगता है। बंधन बैंक भी ठीक है, बट इतना भी अभी भी सॉलिड नहीं लगता है कि उस nifty 50 में जगह बना सके। आईसीआईसीआई जनरल एक अच्छा स्टॉक है, छोटा सा पॉसिबिलिटी चाहे तो आप लोग ले सकते हो। मैकडोवल इतना दम नहीं लगता है। मुथूट फाइनेंस, यस, ये कंपनी ज़रूर लगती है, इसमें दम ज़रूर है। उसके बाद इन्फो एज नौकरी, और सबसे ज़्यादा दोस्तों किसी एक्सपर्ट ने दाव लगाया है वो इन्फो एज के ऊपर लगाया है कि नौकरी ये स्टॉक nifty में आने वाला है। बहुत सारे एक्सपर्ट की अगर मैं बात करूँ, जैसे 50 में से लगभग 25 से 26 एक्सपर्ट बोल रहे हैं, मतलब 50% से ज़्यादा एक्सपर्ट बोल रहे हैं कि इन्फो एज आएगा, nifty 50 की रीबैलेंसिंग हो जाने दो, इन्फो एज आएगा ही आएगा। ऐसे बहुत सारे हाफ एक्सपर्ट का यहाँ पे मानना है। कंपनी बिल्कुल ख़राब नहीं है, अच्छी कंपनी, आईटी सेक्टर से ही जुड़ी हुई कंपनी है। मदरसन सुमी इतना नहीं लगता है। सीमेंस की बात करें, स्टॉक अच्छा है, थोड़ा सा पॉसिबिलिटी है। हैवल्स भी अच्छा स्टॉक है, बट ठीक है, इतना कोई ज़्यादा दम नहीं है, ओके ओके हम लोग बोल सकते हैं। Torrent pharma also good stock, थोड़ा सा चल सकते हो, बट स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी की बात करें तो मुथूट फाइनेंस एंड नौकरी, इस पर स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है। एसबीआई कार्ड की भी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है एंड एल एन टी इन्फोटेक ये भी स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी है। देन अगर हम लोग बात करें IGL also good stock, chances थोड़े रेयर नजर आते हैं, बट स्टॉक एकदम है, बट इसके भी चांसेस बन सकते हैं। पीएफसी भी थोड़ा सा रेयर है। ACC also good stock, but थोड़ा सा कम लगता है। इंडिगो भी थोड़ा सा हम लोग कह सकते हैं कि चांसेस हम लोग कह सकते हैं धीमे धीमे। एंड दोस्तों नेक्स्ट सबसे इंपॉर्टेंट अभी ध्यान देना, डीमार्ट। अभी डीमार्ट की आप बोलोगे पॉसिबिलिटी, बट ये आ ही नहीं सकता। अब आप बोलोगे ऐसे क्यों? 100% बहुत ही रेयर क्यों? क्योंकि अगर आप डीमार्ट के ऊपर जाओगे, जैसे मैंने बोला कि वो एफएनओ में होना चाहिए, जाओ डीमार्ट के ऊपर और चेक कर लो क्या वो एफएनओ में है। कैसे चेक करने का, उसके ऊपर क्लिक करने का। ये देखिए एनएसई के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ गए, यहाँ पे चेक कर लो। ऐसे मार्केट ट्रैकर के ऊपर अगर आप लोग देखोगे ब्लैंक है, ब्लैंक है मतलब ये एफएनओ में है ही नहीं। अगर आप फ्यूचर ऑप्शन में रहोगे ही नहीं तो आप nifty 50 का पार्टी नहीं बन सकते। सो डीमार्ट को हम कह सकते हैं इसमें पूरी काबिलियत है यहाँ पे nifty 50 में आने की, बट एफएनओ में ना होने के कारण ये हम लोग कह सकते हैं कि डीमार्ट अभी तक यहाँ पे आ ही नहीं सकता। सो दोस्तों ये भी चीज़ें चेक करनी, इसलिए मैंने आप लोगों को शुरुआत में कहा कि ये भी चीज़ आप लोगों ने चेक करनी चाहिए। अगर हम लोग nifty 50 का कोई भी शेयर सिलेक्ट करते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये देखिए nifty 50 का शेयर है, अ, चलो एक कोई तो पकड़ लेते जे एस डब्ल्यू स्टील, रैंडमली मैंने क्लिक कर लिया, ये देख लेना जे एस डब्ल्यू स्टील देखने को मिल रहा है आप लोगों को। थोड़ा मैं जूम करके दिखाना चाहूँगा, ये देखिए यहाँ पे आ जाते हैं, देखने को मिल रहा है। यहाँ पे ऊपर क्या लिखा है मार्केट ट्रैकर के ऊपर, डेरिवेटिव ऑप्शन चेन, इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपको एफ-, फ्यूचर ऑप्शंस मिल जाएंगे। सो दोस्तों ये खासियत है कि nifty नेक्स्ट 50 में अगर आप लोग जाओगे तो आप लोगों ने ये भी चेक करना चाहिए कि कौन सा स्टॉक यहाँ पे आप लोगों को एफ एन ओ में भी देखने को मिल रहा है। सो ये भी एक इंपॉर्टेंट होमवर्क है, मैंने सिर्फ आपको नाम बताया, ऐसे कुछ स्टॉक हो सकते हैं डीमार्ट जैसे जो कि यहाँ पे नाम लिखे हुए हैं बट यहाँ पे एफ एन ओ में अभी तक वो दर्ज हुए ही नहीं है। देन अगर हम लोग बात करें D F, D L F ज़्यादा चांसेस नहीं है, अरबिंदो फार्मा भी इतना दम नहीं लगता है, एंड पी एल की भी बात करें तो ठीक है बट इतना ये नहीं लगता है। सो दोस्तों जितने भी स्टॉक थे मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया। स्ट्रॉन्ग पॉसिबिलिटी वाली मुझे कुछ स्टॉक लगते हैं, मैं नाम बोल दिया ऑलरेडी, नौकरी या फिर आप बोल सकते हैं info edge, S B I card, L N T Infotech, Muthoot finance, ये जो स्टॉक्स है इनकी पॉसिबिलिटी बहुत ज़्यादा हाई लगती है। ये मैं अपने हिसाब से बात कर रहा हूँ, ऑब्वियसली आप भी अपना यहाँ पे जो कंक्लूजन है उसको ड्रॉ यहाँ पे कर सकते हो। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों कुछ तो नया सीखने को आप लोगों को मिला होगा। सो आप लोग भी जरूर कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो कि आपको कौन सा स्टॉक लगता है जो nifty के जो 50 की जो मतलब रीबैलेंसिंग हो जाएगी उसमें इनमें से कौन से स्टॉक को यहाँ पे जगह मिल सकती है। यहाँ पे वापस मैं बात करूँ कोई गारंटी नहीं, लास्ट टाइम मैंने पीडी, यस पीडीलाइट भी मैं भूल गया, पीडीलाइट भी शायद से यहाँ पे रडार पे हो सकता है। सो आप भी जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना कि आपको कौन सा स्टॉक यहाँ पे लगता है। किसी चीज़ की गारंटी नहीं होती, कोई भी दूसरा स्टॉक भी आप लोगों को यहाँ पे देखने को भी मिल सकता है। मैंने सिर्फ आपको पॉसिबिलिटी वाली बात बताई है। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आपको कुछ नया भी सीखने को मिलेगा, तो जरूर इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।